नमस्कार, आमतौर पर हम देख रहे हैं अभी काफ़ी सारे ऐसे मरीज हैं जिनको गले में लाल दानों की समस्या आ रही है। गले में लाल दाने क्यों होते हैं, इसका कारण क्या है, इसका इलाज क्या है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आपको इस बीमारी से घबराने की जरूरत नहीं है, केवल इस बीमारी को समझना जरूरी है। अगर आप इस बीमारी को अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको इसमें किसी भी तरह की मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी प्रकार की कोई भी एक्सरसाइज या फिर अन्य अन्य प्रकार के घरेलू चीजें लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको इस तरह से समझाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर किसी और कारण की वजह से ये समस्या हो रही है। तो इस वीडियो को अंत तक देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के इस वीडियो में जो लाल लाल दाने होते हैं इसे हम कहते हैं granular pharyngitis और इसे हम समझेंगे। तो granular pharyngitis यानी कि छोटे छोटे दाने, रेडिश कलर के छोटे छोटे दाने हमारे गले के अंदर मिल जाते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में अपने गले को दिखाऊंगा क्योंकि ये समस्या मुझे भी है। तो यहां पर जब ये समस्या मुझे है, मैं किसी भी प्रकार की दवाई नहीं सेवन कर रहा हूं और यही समस्या आप सभी को भी है, तो इसके साथ में जो कारण है वो समझ लेते हैं। तो यहां पर सबसे जो पहला कारण है वो कारण है किसी भी मरीज को लगातार गले का इन्फेक्शन अगर रहता है तो इस तरह की समस्या मरीज को देखने को मिल सकती है, यानी कि परसिस्टेंट कॉज या परसिस्टेंट इन्फेक्शन। इसका मतलब यह है कि लंबे समय से किसी मरीज को इन्फेक्शन है, वो भी गले का, जैसे कि टॉन्सिलाइटिस वगैरह है, फैरिंजाइटिस है या फेरिंग्स में स्वेलिंग वगैरह है, इस तरह की समस्या है और ये लंबे समय से है तो ये दिक्कत के आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा क्रॉनिक राइनाइटिस, क्रॉनिक राइनाइटिस अगर किसी मरीज को है, जो म्यूकस ज्यादा बनता है, म्यूकस पीछे की तरफ चला जाता है, पीएनडी जिसे पोस्ट नेजल ड्रिप डिस्चार्ज कहते हैं, अगर वो किसी मरीज को लंबे समय से है तो ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है, तो हमें घबराना नहीं है। दूसरा जो तीसरा जो कारण है साइनसाइटिस। साइनसाइटिस की वजह से क्या होता है कि जो हमारे आगे के साइनसेस वगैरह होते हैं, फ्रंटल साइनसेस है और जो अंदर के साइनसेस होते हैं, इनमें क्या होता है कि म्यूकस भर जाता है, ब्लॉकेज होने लगते हैं। जब इनमें ब्लॉकेज होते हैं, म्यूकस भरने लगता है, तो जो सीक्रेशंस होते हैं पीछे की तरफ जाने लगते हैं। तो कुछ सीक्रेशंस ऐसे होते हैं जो अल्सर बना लेते हैं, कुछ सीक्रेशन ऐसे होते हैं जो वहां पर और इन्फेक्शन बढ़ा देते हैं। तो इसके कारण भी आपको ये समस्या देखने को मिल सकती है और फैरिंजाइटिस की समस्या भी इन सभी कारणों की वजह से देखने को मिलेगी आपको।
Pharyngitis दो तरह का होता है, एक होता है एक्यूट और एक होता है क्रॉनिक। तो यहाँ पर हम granular pharyngitis को समझ रहे हैं। इसके अलावा किसी मरीज को अगर मुंह खोल के सोने की आदत है, माउथ ब्रीदिंग जो मरीज करते हैं या फिर जो माउथ स्लीपिंग करते हैं, माउथ खोल के जो सोते हैं, आपने कई बार देखा होगा, कई ऐसे मरीज होते हैं जो मुंह खोल के सोते हैं, तो उनमें भी ये समस्या आ सकती है। उसका कारण ये होता है कि मुंह से व्यक्ति सांस क्यों ले रहा है, या तो उसको नेजल पॉलिप है या फिर डीएनएस है, डेविएटेड नेजल सेप्टम होता है जिसे हम कहते हैं, या फिर ट्यूमर वगैरह है, या हैबिचुअल है। कई मरीज क्या होते हैं, हैबिचुअल हो जाते हैं। कोई ऐसी समस्या मरीज को आ जाए जिसमें मरीज नाक के द्वारा सांस नहीं ले पाए और मरीज को मुंह से सांस लेने की आदत पड़ जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो इनके कारण भी दिक्कत आ सकती है। और इसके अलावा अगर किसी को क्रॉनिक इरिटेंट्स हो, क्रॉनिक इरिटेंट मतलब कि अभी जैसे ये बीमारी अभी चल रही है तो दिमाग में एक चीज डर बैठ गया है, जरा सा हम कहीं गए, जरा सा हमें फीवर आया, जरा सा हमारे सर में दर्द हुआ, जरा सा हमें वीकनेस आया, तो हमें केवल एक ही शक जाता है कि हमें कोरोना तो नहीं हो गया है। केवल एक ही शक जाता है। 99% केसेस में यही हो रहा है। इसकी वजह से हमारे हार्मोन्स लेवल थोड़ा-थोड़ा सीक्रेशंस बढ़ा देते हैं, जो कि स्ट्रेस एंजाइटी को प्रमोट करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है, पल्स रेट बढ़ जाती है, चिंता होने लगती है, डर लगने लगता है, पसीना आने लगता है, दिल की धड़कनें सुनाई देने लगती हैं, जिसे हम पाल्पिटेशन कहते हैं। तो ये समस्या आने लगती है। तो यहाँ पर आपको घबराना नहीं है, इस चीज को समझना है। तो ये कारण मैंने समझाए। इसके अलावा क्रॉनिक इरिटेंट्स का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति जो है लगातार स्मोकिंग कर रहा है, टबैको च्यूइंग कर रहा है, या फिर कोई व्यक्ति हैवी ड्रिंक कर रहा है, या फिर बहुत ज्यादा स्पाइसी ले रहा है। तो स्पाइसी ज्यादा लेना या हैवी ड्रिंक करना या च्यूइंग टबैको करना या फिर इसके अलावा जो एक कारण और है स्मोकिंग करना, तो ये क्या होते हैं कि ये हमारे गले को इरिटेट करते हैं बार बार। इरिटेट यानी कि जैसे मान के चलिए आप, आप नॉर्मल तरीके से बैठे हैं, कोई व्यक्ति आके आपको बार बार टाइम पूछे, भाई साहब टाइम क्या हो गया, भाई साहब टाइम क्या हो गया, भाई साहब टाइम क्या हो गया, तो आप क्या होगा दो चार बार तो उसको बता दोगे, लेकिन पांचवी छठवीं बार वो पूछेगा तो आपको क्या आएगा, गुस्सा आ जाएगा, यानी आप इरिटेट हो जाएंगे। तो इसी तरीके से क्या होता है, गले में ये जो म्यूकस जा रहा है बार बार, ये जो हमें टेंशन हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है बार बार, ये हार्मोन्स लेवल चेंज हो रहे हैं बार बार, डस्ट है, स्मोकिंग वगैरह है, एनवायरमेंट फैक्टर्स बार बार इसको गले को क्या इरिटेट कर रहे हैं। तो जब इरिटेट करेंगे तो गला क्या करेगा, ले भैया मैं इनमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम कर देता हूँ, समझ रहे हो। तो बॉडी उस चीज को फॉर्म कर देती है, इस चीज को समझना पड़ेगा। तो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जैसे डस्ट है, ठीक है, या धुआँ बहुत ज्यादा है, स्मोकी वगैरह है, या फ्यूम्स है, जो इंडस्ट्रियल फ्यूम्स होती है उनमें भी समस्या हो सकती है। एक्सेसिव यूज ऑफ वॉइस, यानी कि कोई कई लोग कई लोग होते हैं ना जो फॉल्टी वॉइस प्रोडक्शन होता है, तो कई बार ज्यादा जोर से चिल्लाने वाले या जो फॉल्टी वॉइस प्रोड्यूस करते हैं उनमें दिक्कत या प्रोड्यूस होती है उनमें दिक्कत आ सकती है। तो सिम्टम्स आपको क्या क्या देखने को मिलेंगे, इसके कोई ज्यादा लक्षण नहीं है, मरीज को कोई ज्यादा समस्या नहीं है। इसमें कई बार मरीजों को सॉर थ्रोट की समस्या हो जाती है। सॉर थ्रोट यानी कि गले में बार बार म्यूकस का बनना <clears throat> इस तरीके से हम बार बार करते रहते हैं, तो गले की म्यूकस को जितना हो सकता है उसको बाहर निकालिए, आप अंदर नहीं जाने दीजिए। ये सबसे बड़ा प्रिवेंशन है और ये सबसे बड़ा ट्रीटमेंट भी है। हम अपने आप ही इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दवाई लेने की जरूरत कब पड़ेगी ये मैं आपको आगे बताऊंगा। तो सिम्टम्स, पहला सिम्टम्स कौन सा है, डिस्कम्फर्ट और पेन होना थ्रोट में, यानी गले में दर्द रहेगा और डिस्कम्फर्ट रहेगा, बार बार थोड़ी सी इरिटेशन टाइप का रहेगा, बेचैनी टाइप की रहेगी, गले में कुछ समस्या है। और ये समस्या स्पेशली मॉर्निंग में देखने को मिल सकती है और ये एक्यूट फैरिंजाइटिस में भी होता है, इस बात को ध्यान रखें। इसके अलावा फॉरेन बॉडी सेंसेशन, कई बार क्या होता है मरीज को ये जो दाने होते हैं बड़े बड़े हो जाते हैं, तो कई बार मरीज कुछ खाता है तो ये टच होने लगते हैं तो इनमें दर्द होता है, या फिर कई बार मरीज को इसकी वजह से फेरिंजाइटिस हो जाता है, फेरिंग्स में स्वेलिंग आ जाती है, तो मरीज को क्या लगता है कि डॉक्टर साहब गले में कुछ अटका हुआ है, तो ये समस्या देखने को मिल सकती है। इसके अलावा आपको देखने को मिल सकता है कि कई बार होते हैं टायर्डनेस होता है वॉइस में, यानी कि थोड़ा बहुत मरीज बोला और उसके बाद में थक गया, मरीज पे ज्यादा बोला नहीं जा रहा है, मरीज थोड़ा बहुत बोलने के बाद में उसको आवाज नहीं निकलती, मरीज बहुत थक सा जाता है, उसकी आवाज लो हो जाती है, वॉल्यूम उसका कम हो जाता है, ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है। ये सिम्टम्स हैं। कई बार मरीजों को कफ हो जाता है, खांसी हो जाती है और बार बार म्यूकस निकालने की आदत उसको हो जाती है। कई बार granular pharyngitis में मरीज को कोई सिम्टम्स नहीं होता, केवल गले के सामने की दीवार पर दाने दाने होते हैं और कई बार इसमें दर्द भी होता है। तो यहां पर ये सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं कि सीवियरिटी क्या है। जब ये क्रॉनिक हो जाते हैं, जब ये लंबे समय तक अगर हम इनका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं या फिर ये समस्या बढ़ती चली जाती है तो ये दाने बढ़ जाते हैं या दाने यहाँ पर granular pharyngitis जो है वो फॉर्म हो जाती है।
तो जो रेडिश जो फॉलिकल्स हैं, जो रेडिश आपके छोटे छोटे दाने वहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, इनकी वजह से भी फेरेंजाइटिस हो सकता है और एक्यूट pharyngitis की वजह से भी ये समस्या देखने को मिल सकती है अगर एक्यूट pharyngitis लंबे समय से मरीज मरीज को हो और ये सिम्टम्स बढ़ते चले जाएँ। तो यहाँ पर सबसे पहला Treatment की बात करेंगे। तो सबसे पहला Treatment होता है कि मरीज का जो कारण है, जैसे मैंने आपको बताया परसिस्टेंट इन्फेक्शन, अगर गले का कोई परसिस्टेंट इन्फेक्शन है जैसे एक्यूट pharyngitis, उसको लंबे समय से है तो वो क्रॉनिक में कन्वर्ट हो जाएगी, chronic pharyngitis में। अब ये chronic pharyngitis को भी आप ध्यान में नहीं देंगे तो क्या होगा, यहाँ पर छोटे छोटे दाने बन जाएँगे लाल कलर के वो भी, और इनमें कई बार एक्सुडेट भी होता है, यानी कि छोटा छोटा व्हाइट व्हाइट इसमें कुछ दिखने लगता है आपको, तो इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। टॉन्सिलाइटिस की समस्या अगर किसी मरीज को होगी क्रॉनिक टॉन्सिलाइटिस, तब भी ये समस्या देखने को मिल सकती है। इसके अलावा Treatment की बात करें तो आपको इन्फेक्शन हटा देना है, इरेडिकेशन ऑफ इन्फेक्शन। जो इन्फेक्शन है जैसे टॉन्सिल्स है, एक्यूट pharyngitis है, chronic pharyngitis है, गले में कोई और दिक्कत है, सोर थ्रोट की समस्या है, तो ये समस्या आपको हटानी पड़ेगी। जब इसका आप Treatment ले लेंगे तो आपकी ये granular pharyngitis धीरे धीरे ठीक हो जाएगी, आपको इसमें डरने की जरूरत नहीं है। ये कोई कैंसर नहीं है और ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, इस चीज को आप ध्यान रखें। अगर किसी मरीज को लंबे समय से है, दो चार महीने हो, हो भी गए हैं और उसको केवल यही समस्या है तो डरे नहीं, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, ये आप समझ लीजिएगा। दूसरा, इसके साथ में जो हमारा यूवुला होता है, जो हमारे नीचे की साइड में लटका रहता है ना, जैसे कई बार कई मरीजों का क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर साहब ये थोड़ा सा सूज सा गया है, तो ये इसके वजह से भी सूज सकता है, pharyngitis के कारण भी सूज सकता है, ठीक है, दोनों के कारण से ये सूज सकता है। वॉइस रेस्ट करें, मरीज को ज्यादा बोलने ना दें। अगर एक्यूट pharyngitis है या फिर उसको granular pharyngitis है तो उस मरीज को ज्यादा बोलने ना दें, थोड़ा सा उसको रेस्ट करना चाहिए। इसके साथ में जो पेशेंट है उसको नॉर्मल सलाइन से गार्गल्स करने चाहिए, जैसे कि गुनगुना पानी लिया, उसमें थोड़ा सा नमक डाला और उससे वो गार्गल्स करे। इसके साथ में फाइटोलो का एक मेडिसिन आता है, मदर टिंचर फॉर्म में आता है, उसका आप गार्गल्स कर सकते हैं। अगर आप गार्गल्स नहीं कर सकते हैं तो थर्टी पोटेंशी में आप उसे दिन में दो बार सुबह शाम ले सकते हैं। पंद्रह दिन तक अगर आप लेते हैं तो आपकी समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। इसके साथ में बेलाडोना, बेलाडोना थर्टी पोटेंशी में भी आप ले सकते हैं। ये बहुत ही कमाल के मेडिसिन हैं और आसानी से आपको आ, मिल जाएँगी, आसानी से आप इसे ढूंढ सकते हैं। तो ये दवाइयां जो हैं इनमें से आपको कोई एक दवाई परचेज करनी है जिसके सिम्टम्स आपको देखने को ज्यादा लगते हैं। बेलाडोना में दर्द ज्यादा होता है, हेडेक भी मरीज को देखने को मिलता है, कई बार बहुत ज्यादा लालपन देखने को मिल सक मिलता है, गले में लालपन देखने को मिल सकता है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो उसमें थोड़ा सा इरिटेशन देखने को मिल सकता है, इस तरह का। तो फाइटोलोका से आप गार्गल्स कीजिएगा दिन में दो बार सुबह शाम को, और बेलाडोना आप दिन में सुबह शाम ले सकते हैं। दोनों मेडिसिन को केवल ऐसे ले सकते हैं, या तो फाइटोलैक्का के आप गार्गल्स करें और या फिर आप इसके साथ में जो बेलाडोना है आप उससे ले सकते हैं। तो दोनों मेडिसिन में कम से कम एक एक दो दो घंटे का गैप रखें। मैं उम्मीद करता हूं आज के वीडियो से आप Granular Pharyngitis के बारे में समझ गए होंगे, Granular Pharyngitis क्या है, एक्यूट pharyngitis क्या है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप कंफ्यूज।